रेडियो और टेलिविजन प्रोग्राम्स की जुबैदा तारिक और पाकिस्तानी हाउस वाइफ्स की जुबैदा आपा ना सिर्फ बेहद लजीज खाने पकाने और सजाने में महारत रखती हैं बलके इनका मुन्फरिद अंदाज भी दिल मो लेने वाला है सुबैदा तारिक ने पचास साल की उमर में अपने कुकिंग करियर का बाकाइदा आगास किया और चन्द ही महीनों में खवातीन के दिल में ऐसे घर कर गई कि आज तक वहाँ चाई हैं खवातीन ना सिर्फ इन से खाना बनाना सिक्ती हैं बलके इनकी आसान और कारामद टोटकों से भी मुस्तफीद होती हैं आपने एक मशूर गी के ब्रैंड की एडवाईजरी सर्विस से खाने पकाने के सफर का आगास किया और आज तक मुखतले फूड ब्रैंड्स की नमाइंदगी करती आ रही हैं इसके साथ साथ आपके तीन हजार से जायत कुकिंग शोज भी मनजरे आम पर आ चुके हैं आप काफी अर्से तक रेडियो से भी मुनसलिक रही और आपके खिद्मात के एतराफ में आपको बेनजीर विमन एक्सिलेंट्स एवार्ड भी मिला आपने खाने पकाने के मुतालीक कई किताबें भी लिकी हैं जो बिला शुबा पाकिस्तानी खावातीन के लिए एक तोफा हैं आईए मिलते हैं जुबैदा तारिक से अस्तामुलिकूम जुबैदा आपके लिए अभी से दिखिए एसे मेसेश आ रहे हैं सबा मुतान से कहती हैं अच्छा इटो जैनरली कह रही हैं सबादेंगधा तो महीने बाद मेरी शादी है लीज मेरे लिए दूआ करें इंशालला बेटा सब बच्चें के लिए दौए हैं अला मियां सब के बस नसी बच्छा करें अपने घरों में आबाद रहें बस साना के रही हैं लाहूर से नादिया आजा बहुत अच्छी लग रहे हैं तैंक्यू जुबैदा आपा हम सब यह बाइद वे कामया रोकनी का कमा है कमाल का भी इस ब्रिलियंट जुबैदा आपा हम सब बहनों की फेवरिट कुकिंग एक्सपर्ट है हमने उनसे बहुत कुछ सीखा है थैंक्यू जुबैदा आपा जो है वह नाजीन करेक्ट मीवां रॉंग जुबैदा पर आप हैदरबाद दकन में पैदा हुई नाइट 1445 हैदरबाद दकन मेरे पैदा हुई 4 अफरिल को और पार्टिशन के एक साल बाद आपकी फैमिरी हाई हाँ 48 में ऑक्टूबर में यह हम लोग यहां पहुचे हैं और 50 में मेरे नाना ने मेरी अम्मी को कभी अलग ने किया मेरी अम्मी अकेली थी तो हमेशा साथ रखा मेरे वालद को मेरे वालद को मेरे अम्मी का नौ साल की उमर में हुआ था और तैरह साल की उमर में शादी हो गयी मेरे वालद 11 साल के 13 साल के और विस जब ओताना कार्ट ठीकिती थी थी तो आपना नो गोई व्यूंज के वालद कि देट हो गई हम 10 पहन भाई आप इन मैं फाटमा सुरीय बजीया कि सबसे बढ़ी बहाई निगाव आपकी बहनों में से इसस काजमी भी मेरी बहन है मिस्थवरा काजमी भी आपकी बहन है एक इतना सख्त टालेंटड खांदान और आपके वालद बिजिस्टमन थे हुड़ेल्ट इंपॉर्टन एक्सपॉर्ट मेडिसिन बहुत मसले मसायर पैदा हुए बहुत ज्यादा कि पार्टिशन के बाद नादिया ऐसा हुआ था के जिन के पास वहां सब कुछ था यानि तसवर भी हम नहीं कर हमें वैसे शायद खाब भी नजर नही बहुत बाशाओर बहुत इंटलेक्च्वल बहुत जादा शायर भी थे बहुत जादा पढ़े लिक्खे आदमी थे बहुत सेल्फ मेड़ाद तो यह तहजीब दिरसे में समय से अन्हीं के उन्होंने उनका ये था कि जैसे आजकल हम देखते हैं कि हम भी नाना नानी दादा बुलत बशच्वजदादी बने हुए हैं लेकिन हम बच्चों को उतना वक्त नहीं दे पाते जितना देना चाहिए स में आप ज्यादा कौंसा क्हेल खेला हमने क्योंके बच्पन हमारा बहुत ऐसा घुजरा कि हम सोचते थे कि अम्मी इतनी खामोश क्यों बैठी है जब होश आया तो अम्मी को हमने परिशान देखा तो कुछ जादा खेल वे जो उस जमाने के खेल क्या होते थे फिलोंगे वगड़ा थो ते नहीं थे पिठ्टू खो चौड़ सिपाई जो घरों वही होते दो अनवर भाई सिपाई बन जाते हैं लेकिन अच्चोर और अनवर माम उस्वाइब तो अनवर भाई अपना जरप ला हमेशा बारी रखते थे अनवर भाई की कैसे वह शराटे थ अन्वर भाई की अम्मी को मेरा खाल है कि वालत के जाने के बाद पही दफ़ा जो हसाया वो अन्वर भाई ने हसाया अन्वर भाई हरकते ऐसी करते थे जैसे कि जोकर बन गए कभी छुप गए कभी किसी की नकले उतार लिए सारे जाने घर में 10 शायरों का मुजारा अकेले जहराबाओ जी अनवर भाई कर लेते थे नकले उतार उतार के और लगता था जैसे वही पहर घड़तार है थाउआर के आफ महें बात बात कर रहे थे शोष्रू ने से पहले कि अब वह महौह बात कर रहे थी क्यूंकि देखो वह महौल वह था कि उन सब लोगों को अपने माबाप की तर्वियत में दी रही थी हम आज हम जो हमारे यां बहरा रवी का शिकार हो रहे बच्चे वह क्यों हो रहे कि माबाप वक्त नहीं दे पाते हैं मैं हर शो में ये बात करती हूँ कि जब मैं स्कूल जाती हूँ अपने नवासे नवासे पोते पोतियों को लेने तो आम तो पर जो बच्चे उतरते हैं उनके साथ एक गन्मेन होता है आज एक बच्चा जो रिक्षा में अपने बाप के साथ आता बाप उतर के प्यार करता है, वो पोजिशन होड़ डर होता है, उसको मालुम होता है कि मेरे बाप मां मेरे साथ हैं, मैं कोई गल्ब नहीं करूंगा, और गन्मेन के साथ जो बच्चे उतरते हैं बड़े फखर से बड़ी बड़ी गारियों में वो बच्चे अपने आपको जिन्देगे पर इन से क्यों फिल दाएं कितनी बड़ी बात बाता आपका कहा रही हैं और सुबा जो खत भी कराची से कि वो खातू ने लिखा अख़वार में फैमली सिस्टम की बारे में और इसी चीज़ के बारे में आपको जवाब भी मिल गया और आई हो जाएं तो हो जाए तो ताकि अपने बच्चों की तर्वियद वापस अपने प्लिए मुलक इतना प्यारा है निरुना इतना प्यारा है इस मुलक की जमीन ने इतना सबको नावाजा है लेकिन हमने एक लमभ? भी इसको नहीं दिया हाजरीन बेक के बाद आपस आएंगे बहुत सा